नमस्कार दोस्तों, adipurush को लेकर विवाद थमता हुआ नजर नहीं आ रहा। अब adipurush के लेखक manoj muntashir ने ट्वीट कर इस बारे में अपनी सफाई दी है। manoj muntashir ने ट्वीट कर कहा है कि रामकथा से पहला पाठ जो कोई सीख सकता है वो है हर भावना का सम्मान करना। सही या गलत समय के अनुसार बदल जाता है, भावना रह जाती है। adipurush में 4000 से भी ज़्यादा पंक्तियों के संवाद मैंने लिखे। 5 पंक्तियों पर कुछ भावनाएं आहत हुई। उन सैकड़ों पंक्तियों में जहां श्री राम का यशगान किया, मां सीता के सतीत्व का वर्णन किया, उनके लिए प्रशंसा भी मिलनी थी, जो पता नहीं क्यों मिली नहीं। मेरे ही भाइयों ने मेरे लिए सोशल मीडिया पर अशोभनीय शब्द लिखे। वही मेरे अपने, जिनकी पूज्य माताओं के लिए मैंने टीवी पर अनेकों बार कविताएं पढ़ी, उन्होंने मेरी ही मां को अभद्र शब्दों से संबोधित किया। मैं सोचता रहा, मतभेद तो हो सकता है, लेकिन मेरे भाइयों में अचानक इतनी कड़वाहट कहाँ से आ गई कि वो श्री राम का दर्शन भूल गए, जो हर माँ को अपनी माँ मानते थे। शबरी के चरणों में ऐसे बैठे जैसे कौशल्या के चरणों में बैठे हों। हो सकता है 3 घंटे की फिल्म में मैंने 3 मिनट कुछ आपकी कल्पना से अलग लिख दिया हो, लेकिन आपने मेरे मस्तक पर सनातन द्रोही लिखने में इतनी जल्दबाजी क्यों की, मैं जान नहीं पाया। क्या आपने जय श्री राम गीत नहीं सुना? शिवोहम नहीं सुना? राम सिया राम नहीं सुना? adipurush में सनातन की ये स्तुतियां भी तो मेरी ही लेखनी से जन्मी हैं। तेरी मिट्टी और देश मेरे भी तो मैंने ही लिखा है। मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है। आप मेरे अपने थे, हैं और रहेंगे। हम एक दूसरे के विरुद्ध खड़े हो गए तो सनातन हार जाएगा। हमने adipurush सनातन सेवा के लिए बनाई है, जो आप भारी संख्या में देख रहे हैं और मुझे विश्वास है आगे भी देखेंगे। ये पोस्ट क्यों? क्योंकि मेरे लिए आपकी भावना से बढ़कर और कुछ भी नहीं है। मैं अपने संवादों के पक्ष में अनगिनत तर्क दे सकता हूँ, लेकिन इससे आपकी पीड़ा कम नहीं होगी। मैंने और फिल्म के निर्माता निर्देशक ने निर्णय लिया है कि जो कुछ संवाद जो आपको आहत कर रहे हैं, हम उन्हें संशोधित करेंगे और इसी सप्ताह वो फिल्म में शामिल किए जाएंगे। श्री राम आप सब पर कृपा करें। दरअसल इस विवाद के बाद भी manoj muntashir बेहद ही ढिठाई के साथ खड़े रहे, बेशर्मी के साथ वो अपनी लेखनी का बचाव करते रहे, लेकिन बढ़ते विरोध के बाद manoj muntashir को भी सिर झुकाना पड़ा। उनको मानना पड़ा कि उन्होंने जो लिखा है वह लोगों की भावनाएं आहत करने वाले शब्द थे और अब यह बदलाव किया जाएगा। तो आखिरकार इन्होंने अपनी चीज़ों में बदलाव करने का वादा किया है। अब देखना है कि इससे adipurush पर क्या फ़र्क पड़ता है। आप कमेंट करके अपने विचार हमें ज़रूर बताएं।